सो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यूटन के सेकेंड लॉ के ऊपर। न्यूटन के फ़र्स्ट लॉ के ऊपर जो हमारा प्रीवियस वीडियो हमने अपलोड किया है वो है तो जिस जिसने वो चेकआउट नहीं किया वो जिस उसे चेकआउट कर सकते हैं न्यूटन के फ़र्स्ट लॉ को। आज का जो वीडियो हमारा सेकेंड लॉ के ऊपर है। तो अब जैसे कि हमने अपने प्रीवियस वीडियो में यानी कि न्यूटन के फ़र्स्ट लॉ में हमने जाना था कि जो हमारा फ़र्स्ट लॉ है वो बेसिकली बताता है या किस चीज़ से वो रिलेटेड है, अगर हम उस पर बात करें तो किसी भी वस्तु पर या जो भी पिंड है उस पर जब भी कोई नेट बाह्य बल शून्य है, मतलब कोई भी उस पर फोर्स नहीं लग रहा है, तो जो हमारा फ़र्स्ट लॉ है वो उस पर डिपेंडेंट होता है या उससे रिलेटेड होता है वो, ठीक है। वहीं पे अगर हम सेकंड लॉ की बात कर रहे हैं कि जो न्यूटन का सेकंड लॉ है वो बोलता है कि जब भी किसी पिंड पर या किसी वस्तु पर नेट बाह्य बल लग रहा है, ठीक है, तो वस्तु किस तरीके से जो है रिएक्ट करती है, उससे ये बेसिकली रिलेटेड होता है न्यूटन का सेकंड लॉ, ठीक है। तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास ही पड़े बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे जब जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन ईजिली और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो अगर आपको पसंद आए, आपके लिए हेल्पफुल रहता है तो वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। तो जैसे कि हमने अभी जाना कि जो न्यूटन का सेकेंड लॉ है वो रिलेटेड है कि जब भी किसी पिंड पर कोई भी नेट बाह्य बल लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली ये जो लॉ है ये किन किन के बीच में जो है संबंध दिखाता है, एक तो नेट बाह्य बल के बीच में और दूसरा ये त्वरण, मतलब नेट बाह्य बल जब लग रहा है तो और त्वरण जो उस वस्तु पर हो रहा है, यानी कि जो भी त्वरण लगेगा या उत्पन्न होगा, तो उन दोनों के बीच में ये बेसिकली संबंध को यहाँ पर दिखाता है, ठीक है। तो जो सेकंड लॉ है बेसिकली हम उसे ये बोल सकते हैं कि किसी भी पिंड पर या किसी भी वस्तु पर वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर जो होती है वो उस पर लगाए गए बल के अनुक्रमानुपाती होती है, ठीक है। मतलब जो भी बल उस पर आरोपित किया जा रहा है या फिर उस पर लगाया जा रहा है वो अनुक्रमानुपाती होगा किसके, जो भी संवेग परिवर्तन हो रहा है। अब संवेग बेसिकली क्या होता है, संवेग के अगर मोमेंटम जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं, तो संवेग क्या होता है, किसी भी वस्तु के जो द्रव्यमान होता है, मतलब जितना भी उस पर द्रव्यमान है, उस वस्तु का वेट है एक तरफ से मान लीजिए, उसको अगर आप मल्टीप्लाई कर दो उसकी जिस भी वेग से वो चल रहा है, ठीक है, यानी कि m मल्टीप्लाई अगर आप v कर दो तो आपको जो है संवेग फाइंड आउट हो जाएगा, आपको p जो है फाइंड आउट हो जाएगा, ठीक है। तो संवेग परिवर्तन की दर मतलब जो भी उसके संवेग में या उसके जो भी परिवर्तन हो रहा है टाइम टू टाइम, वो जो दर है वो उसके बल, जो भी उस पर फोर्स लग रहा है उसके अनुक्रमानुपाती है, लेकिन ये इसी डायरेक्शन में होगा जिस भी डायरेक्शन में जो है फोर्स जो है कार्य कर रहा है, फोर्स को लगाया जा रहा है। न्यूटन के जो सेकेंड लॉ है उसमें हम अगर इन इजी वर्ड में अगर हम इसे जानें तो इसमें यही है कि अगर आप किसी भी वस्तु पर, किसी भी पिंड पर फोर्स लगा रहे हो, आप फोर्स को बढ़ा रहे हो, ठीक है, मतलब और भी ज़्यादा आप फोर्स लगा रहे हो, तो उसका जो त्वरण है, जो उसका एक्सेलरेशन है, वो क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है। मतलब आपने ज़्यादा फोर्स लगाया तो उस पर ज़्यादा त्वरण बढ़ेगा, उस वस्तु पे त्वरण भी ज़्यादा बढ़ेगा। बट अगर उस वस्तु का द्रव्यमान अगर आप बढ़ा दो तो खुद ब खुद जो उसका एक्सेलरेशन है ना, जो उस पर त्वरण है, वो क्या हो जाएगा, घटने लग जाएगा, ठीक है। तो इन इजी वर्ड में हम इस तरीके से भी न्यूटन के सेकंड लॉ को समझ सकते हैं। तो I hope guys कि आपको हमारे न्यूटन के सेकंड लॉ के ऊपर जो हमारा वीडियो था वो आपको हेल्पफुल रहेगा। ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। Thank you so much.